ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रुद्राभिषेक से क्या लाभ होता है। आखिर भगवान शिव की पूजा में रुद्राभिषेक को सबसे महत्वपूर्ण क्यों माना गया है। बहुत भाग्यशाली वो लोग हैं जो भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करते हैं और उनके परम भक्त हैं। शिव महापुराण के अंतर्गत रुद्राभिषेक की बहुत बड़ी महिमा का वर्णन किया गया है। सबसे पहले जान लेते हैं रुद्राभिषेक क्यों किया जाता है। तो रुद्राभिषेक करने से बड़े से बड़े रोग समाप्त हो जाते हैं। रुद्राभिषेक करने से दरिद्रता दूर हो जाती है, परिवार को तत्काल सुख और शांति प्रदान हो जाती है। रुद्राभिषेक से उम्र तो बढ़ती है और आयु के साथ साथ कारोबार बढ़ता है, लोग निर्णय ले पाते हैं। मंगल दोष या फिर कोई ग्रह दोष है तो भगवान शंकर का महारुद्राभिषेक करने से सभी दोष समाप्त हो जाते हैं।
किसी
तो रुद्राभिषेक करने के क्या फायदे हैं और किन चीज़ों से रुद्राभिषेक करने से क्या होता है, ये भी जान लेते हैं। तो शिवपुराण कहती है कि रुद्राभिषेक का जितना वर्णन किया जाए उतना ही कम है। जिस भी चीज़ से भगवान का रुद्राभिषेक करते हैं उसकी अपनी अपनी महिमा अपने आप में बहुत बड़ी है। शिवपुराण में वर्णन है कि जो जल से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करते हैं उसे जल वृष्टि होती है। कुश से रुद्राभिषेक करने से रोगों से छुटकारा मिल जाता है। पुत्र प्राप्ति के लिए चीनी से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करना चाहिए। जिन पति पत्नी में बार बार झगड़ा होता रहता है, मनमुटाव होता रहता है, वो गौ माता के दूध से रुद्राभिषेक करें। यदि जो भी व्यक्ति गन्ने के रस से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करता है उसे जीवन में कभी लक्ष्मी का अभाव नहीं रहता, वो जीवन भर धन धान से परिपूर्ण रहता है। शिवपुराण के अंतर्गत वर्णन किया गया है कि जो दही से भगवान महादेव का अभिषेक करते हैं उन्हें मकान की प्राप्ति होती है और पूरी दुनिया में मान सम्मान मिलता है। जो खुद की घर की इच्छा रखते हैं वे दही से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक अवश्य करें।
जो पानी में शहद मिलाकर रुद्राभिषेक करते हैं तो जिनका बाजार व्यापार में पैसा में घाटा हो गया होता है और वो वापस नहीं आ रहा है, तो शहद में जल मिलाकर रुद्राभिषेक करने से वो पैसा वापस आ जाता है। जो तीर्थों के जल से महादेव का रुद्राभिषेक करते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है, वो संसार के कर्म बंधन में बंध नहीं सकते। जो इत्र में मिले जल से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करते हैं, यदि उनके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो बीमार रहता है, उसे कोई औषधि या दवा नहीं लग रही, तो जल में इत्र मिलाकर फिर उसके द्वारा रुद्राभिषेक कीजिए, उसकी बीमारी हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। ऐसा वर्णन शिव महापुराण के अंतर्गत किया गया है। कहा गया है कि दूध से अभिषेक करने पर संतान की प्राप्ति होती है और जो भी रोग माताओं बहनों में हो जाते हैं, जिनको डॉक्टरों को भी बताने में लज्जित होती हैं, ऐसे रोग दूध से रुद्राभिषेक करने पर समाप्त हो जाते हैं। जो गंगा जल से भगवान का रुद्राभिषेक करते हैं तो पुराने से पुराने ज्वर यानी बुखार और हृदय संबंधी बीमारियां वो सब समाप्त हो जाती हैं। जो दूध और शक्कर को मिलाकर महादेव का रुद्राभिषेक करते हैं तो जिनके बच्चे पढ़ने में कमजोर रहते हैं वो बच्चे बुद्धिमान हो जाते हैं। और जो स्वयं दूध में शक्कर मिलाकर रुद्राभिषेक करता है उसकी बुद्धि गुरु बृहस्पति के जैसे प्रखर हो जाती है। जो घी से भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करता है उससे वंश की वृद्धि होती है और कभी भी उसके घर में किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती और संपदा में अधिक वृद्धि होती
और सरसों के तेल से रुद्राभिषेक करने पर यदि कोई शत्रु पीड़ा दे रहा है या शत्रु का भय है तो उसके लिए शास्त्र विधि से रुद्राभिषेक करना चाहिए। इस प्रकार भगवान शंकर का रुद्राभिषेक, उनका पूजन करने से बहुत जल्द परिणाम देखने को मिल जाते हैं। और जो लोग अपने जीवन में परम आनंद की अनुभूति करना चाहते हैं तो कृपया भगवान महादेव का रुद्राभिषेक अवश्य करें। शिवपुराण के अनुसार भगवान महादेव का रुद्राभिषेक करने से वर्तमान, भूत, भविष्य तीनों की तीनों सुधर जाते हैं, इसलिए रुद्राभिषेक अवश्य करना चाहिए। और वर्णन भी किया गया है कि भगवान शंकर की तीन आंखें इसीलिए हैं कि एक आंख ज्ञान का परिचायक है, दूसरी क्रोध को जीतती है और तीसरी आंख जो अनजान में हमसे पाप हो जाते हैं उन सबसे छुटकारा प्राप्त कराती है। और ऐसे ही भगवान अवघड़दानी महादेव का रुद्राभिषेक करते हुए हर हर महादेव जरूर बोलिएगा। लिंग पुराण में लिखा है कि जब हम एक बार हर बोलते हैं तो भगवान महादेव दौड़े चले आते हैं। दूसरी बार जब हर बोलते हैं तो महादेव अपने गले लगा लेते हैं और जैसे ही महादेव बोलते हैं परमात्मा रो पड़ते हैं और वो भक्त के ऋणी हो जाते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि हमारे द्वारा बताई गई जानकारी समझ में भी आई होगी और पसंद भी आई होगी। हर हर महादेव।